अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Hikmet e unani। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और घंटी के बटन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, हमारा जो सिलसिला चल रहा है वो Qanoon Mufrad aza की अद्वियात का चल रहा है और हम जो बयान कर रहे हैं वो गुदी उजलाती तहरीक की अद्वियात बयान कर रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो गुदी उजलाती मिजाज का सुरमा है, जो सुरमा काला मोतिया के लिए ज़बरदस्त नुस्खा है। यह गर्म खुश्क मिजाज का है। यह आसाबी उजलाती अमराज में जितने भी आँखों के रोग हैं उनमें बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। काला मोतिया एक ऐसा मर्ज है जिसको मेडिकल में लाइलाज समझा जाता है। जितने आँखों के अमराज है सब में ये नुस्खा बहुत ही ज़बरदस्त है। तो आज की वीडियो में हम गुदी उजलाती मिजाज के दो नुस्खे बताएंगे। नंबर एक नुस्खा गुदी उजलाती मिजाज का, इसमें है अंजरूद, ये गोंद होता है, ये एक तोला लें, और मैंगनी सांडा, ये सांडे का तेल जो होता है उस सांडे की मैंगनी होती है, ये भी आप एक तोला लें और इनको खरल में डालकर खूब अच्छी तरह से खरल करे, इतना खरल करे, इतना खरल करे कि उसमें रटक बाकी ना रहे। खूब अच्छी तरह से महीन खरल करके बस रख ले। ये आपका सुरमा तैयार है गुदी उजलाती मिजाज का। तो इसे लगाएं कैसे? ये सलाई के द्वारा, सलाई से आंखों के अंदर लगाना है। इसके फ़ायदे, ये नज़र की कमज़ोरी को दूर करता है, काला मोतिया है उसको ठीक करता है, और मोतिया की वजह से जो आंखें ख़राब हो चुकी हैं तो वे आंखें भी इससे ठीक हो जाती हैं। लेकिन मिजाज तशख़ीस ज़रूरी है। आसाबी उजलाती मिजाज के अमराजों में ये मुफीद है। तो सबसे पहले आपको तशख़ीस सीखनी है।
तशख़ीस सीखने के लिए जो नए हुक्मा हैं वे नए हिकमत सीखना चाहते हैं, Qanoon Mufrad aza को सीखना चाहते हैं, तो ये हमारी वीडियो को शुरू से देखना शुरू करें। जब आप शुरू से हमारी सभी वीडियो देखेंगे तो आपको हिकमत समझ में आएगी और फिर हमारे ये नुस्खे जो हम Qanoon Mufrad aza के दे रहे हैं इनको आप समझ सकेंगे। तो दोस्तों, दूसरा जो हमारा नुस्खा है वो भी गुदी उजलाती मिजाज का नुस्खा है। ये ये भी सुरमा बनाना है आपको। इस सुरमे के जो अज्जा हैं वे मामीरा चीनी, ये एक तोला लेनी है। ये इंडिया में नहीं पाई जाती, ये ये एक तरह की जडीबुटी है जो चाइना में मिलती है, तो ये भी आप एक तोला लें। और मगज तुखम नीम दो तोला लें। जो नीम के बीज होते हैं उनकी जो अंदर गिरी होती हैं वे लेने हैं। ये दो तोला लेकर दोनों को खूब अच्छी तरह से अलग अलग खरल करें। जब ये खूब बारीक हो जाए फिर इनको एक जगह मिक्स करके खूब अच्छी तरह से खरल करें तो आपका सुरमा तैयार है। ये आँखों के तमाम रोगों में बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। ये आसाबी उजलाती अमराज के तमाम आँखों के रोग में बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। आँखों में धुंधलाहट आ गई हो तो उसमें भी ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। बहुत जल्दी फौरी तौर पर आराम लगने लगता है और कुछ ही दिनों में आप कहेंगे कि हाँ वाकई एक सुरमा है। तो दोस्तों, आप ये सुरमा बनाएं और अपने मरीज़ों को इस्तेमाल कराएं, लेकिन तशख़ीस ज़रूरी है। बिना तशख़ीस के इन्हें इस्तेमाल नहीं करा सकते मैं इस किसी भी दवाई को, क्योंकि दवाई तभी आराम करती है, नुस्खे जब ही आराम करते हैं जब आपको उस नुस्खे के मिजाज का पता हो और मरीज़ के मिजाज का पता हो, तो तब ही तस्ख अच्छी तरह से तशख़ीस करके ये नुस्खे इस्तेमाल कराएं। और तशख़ीस सीखने के लिए मैंने आपको बताया है, हमारी शुरू से वीडियो देखना शुरू करें तो आपको तशख़ीस समझ में आएगी। तो दोस्तों, इसी के साथ हम चलते हैं, मिलेंगे अग नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों, एक बात और, हमारा जो गुदी उजलाती मिजाज का जो अद्वियात हैं, इस तहरीक की हमने सभी अद्वियात पूरी कर दी हैं। अब कल से हम तहरीक नंबर पाँच गुदी आसाबी मिजाज की अद्वियात शुरू करेंगे। तो दोस्तों, इसी के साथ हम चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।